वहीं पूर्णिया से मतदान पर हमारे संवाददाता उत्कर्ष कुमार की भी रिपोर्ट देखिए।
के मद्देनज़र पाँच जगहों पर जो है वो मतदान हो रहा है, पाँच लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है और ऐसे में आज हम मौजूद हैं पूर्णिया में। पूर्णिया की तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से मतदान केंद्रों पर जो लोग हैं वो पहुंच रहे हैं, अपने मतों का प्रयोग कर रहे हैं। कुछ लोग जो है वो मतदान देकर आ रहे हैं, देखिए, लेकिन फिलहाल कुछ बोलते हुए बचते नजर आ रहे हैं। ये देखिए मतदान केंद्र है, किस तरीके से शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हो रहा है। सर, आप मतदान कर चुके हैं क्या? वोट दे दिए? अच्छा, देखिए जो मतदान के लिए कंफर्मेशन जो है वो ले रहे हैं, लेकिन देखिए तस्वीरें हम दिखा रहे हैं किस तरीके से मतदान केंद्रों पर भीड़ जो है वो नजर आ रही है। अगर पहले दो दो घंटे के अपडेट की बात की जाए तो महज नौ फीसदी वोट जो है वो पूर्णिया में पड़ा है, और लेकिन लगातार जो लोग हैं वो पहुंच रहे हैं अपने मतों का प्रयोग करने के लिए। बिहार में पाँच जगहों पर चुनाव होने हैं और इसको लेकर जो आज मतदान है वो हो रहा है। इससे पहले चार जगहों को लेकर मतदान जो है वो पहले हो चुका है। दूसरे चरण के चुनाव को लेकर आज मतदान हो रहा है। लोग जो है वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं अपने मतों का प्रयोग करने के लिए। कुछ लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं ऑलरेडी पहले से भी, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। सर, मतदान करने आए, किन मुद्दों को लेकर इस बार मतदान कर?
अ, सबसे पहला मुद्दा तो विकास है और जो बेरोजगारी है उस पर हमारी प्रमुखता रहेगी।
अच्छा, तो जो मेन मुद्दा है वो बेरोजगारी और विकास मानते हैं।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा, शिक्षा को किस तरीके से देखते हैं? शिक्षा की बात आती है तो बिहार कहीं ना कहीं पीछे नजर आता है।
नहीं, शिक्षा में कुछ हद तक तो प्रयास किया गया है हमारे माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा, अ, लेकिन अभी और ज़रूरत है। जो बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ हैं या आईआईटी कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज को जिस तरह से बढ़ावा दिया जा रहा है, वो और भी ज़्यादा उनको इम्प्लीमेंट की ज़रूरत है बिहार में।
उम्मीद है कि जिनको भी वोट देना है क्या इन बातों पर खरे उतरेंगे?
बिल्कुल, हम उसी प्रतिनिधि को चुनेंगे जो हमारे अथी पे आएंगे, जो खरे उतरेंगे हमारे इस पे।
तो देखिए देखिए बिल्कुल आप भी आए हुए, कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। सर, आप भी वोट देने आए, किन मुद्दों पर इस बार वोट? सर ये बताएं किन मुद्दों पर इस बार आप लोग वोट देंगे? अच्छा, देखिए लोग बोलने से फिलहाल बच रहे हैं, लेकिन ये तस्वीरें पूर्णिया की हैं और यहाँ पर मतदान जो है वो शुरू हो चुका है। महज दो घंटे के वक्त में नौ प्रतिशत मतदान जो है वो हो गया है। Pappu Yadav भी यहीं पर मतदान करने के लिए पहुंचे थे। मतदान केंद्र की तस्वीरें दिखा रहे हैं, लेकिन सुबह से मतदान जो है वो कहीं ना कहीं स्लो तरीके से नजर आ रहा है, लेकिन जिस तरीके से दिन चढ़ता नजर आएगा मतदान जो है वो बढ़ जाएगा। दूसरे फेज में जो मतदान है वो आज हो रहा है। महज नौ फीसदी ही जो है वो अब तक मतदान हो पाया है। शाम छः बजे तक मतदान केंद्रों पर मतदाता जो है वो पहुंचेंगे, अपने मतों का प्रयोग करेंगे, लेकिन सुरक्षा के मद्देनज़र यहां पर चाक चौबंद व्यवस्था जो है वो की गई है। तमाम जगहों पर जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के अलावा पैरामिलिट्री फोर्सेस जो हैं, तमाम पुलिस बल को यहाँ पर तैनात किया गया है। पूर्णिया, भागलपुर, कटिहार, किशनगंज, बांका ऐसे जगह हैं जहां पर आज मतदान हो रहे हैं। इससे पहले चार जगहों पर पहले भी मतदान हो चुके हैं, जिसमें ये चारों क्षेत्र जो है वो नक्सल प्रभावित क्षेत्र था, लेकिन इस बार सुबह सात बजे से लेकर शाम छः बजे तक मतदान जो है वो होने हैं। और देखिए किस तरीके से जो लोग हैं यहाँ पर पहुँच रहे हैं, अपने मतों का प्रयोग करने के लिए पहुँच रहे हैं। सुबह सात बजे से ही जो ये कतार है वो लगी हुई नजर आ रही है। इस बार भी मुद्दा रोजगार कहीं ना कहीं नजर आ रहा है। केवल रोजगार ही नहीं, इस बार पलायन का भी जो बातें सामने आती थी कि पलायन जो होता है वो भी इस बार एक मुद्दा है। तो कहीं ना कहीं कई सारे मुद्दे जो हैं उसको लेकर यहाँ पर वोट जो है वो दिया जा रहा है। इस बार उम्मीदवार यहाँ पर तीन है और त्रिकोणीय मुकाबला जो है वो देखने को मिल रहा है। पूर्णिया इस, इस बार जो है दूसरे चरण में सबसे ज़्यादा हॉट सीट बनती नजर आ रही है और इस बार हॉट सीट पर तमाम प्रत्याशी जो है अपना दमखम दिखा चुके हैं। कुछ दिनों पहले यहाँ पर तेजस्वी यादव चार दिनों तक कैंप कर रहे थे और ये वही पूर्णिया है जहाँ पर Pappu Yadav को हराने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव जो है वो यहाँ पर पहुंचे थे और पाँच दिनों तक कैंप करके Pappu Yadav को हराने की कोशिश जो थी वो थी लालू यादव की। लेकिन इस बार जो वही तस्वीरें हैं फिर से दोहराई जा रही हैं। तेजस्वी यादव यहाँ पर आए, चार दिनों तक यहाँ पर कैंप किया, लेकिन इस बार क्या तस्वीरें होंगी वो जून में समझ में आएगा। जब जो मतदान हुआ है उसको लेकर वोटिंग होगी उस वक्त पता चलेगा कि यहाँ से कौन जीतता है। लेकिन यहाँ पर मुकाबला त्रिकोणीय नजर आ रहा है। तमाम बूथों पर भीड़ आमतौर पर इसी तरीके की नजर आ रही है। देखिए अलग अलग लाइनें बनाई गई हैं, महिलाओं के लिए अलग लाइन है, पुरुषों के लिए अलग लाइन है और ये सभी लोग मतदान केंद्रों पर पहुंचे हैं और अपना मतदान देने के लिए पहुंचे हुए हैं। और मतगणना जो है उसके अलावा अगर बात किया जाए सुरक्षा के मद्देनज़र तो तमाम जगहों पर इसी तरीके की सुरक्षा नज़र आ रही है। पांचों ज़िलों में जहां पर चुनाव हो रहे हैं अलग अलग प्रत्याशी हैं, लेकिन इस बार एनडीए के तरफ से पांचों जगहों पर जेडीयू के उम्मीदवार जो हैं वो नज़र आ रहे हैं और दूसरी तरफ अलग अलग पार्टियों के उम्मीदवार यहाँ पर हैं। और इन तमाम चीज़ों को लेकर जो सुरक्षा है वो बढ़ाई गई है। अब क्या रिजल्ट होता है वो आज कैद हो जाएगा ईवीएम में। तमाम ईवीएम को स्ट्रांग रूम में रख दिया जाएगा और जिस दिन काउंटिंग होगी उस दिन नतीजे सामने आएंगे। लेकिन सुबह से ही मतदान शुरू है, तमाम जगहों पर मतदाता जो है वो अपने मतों का प्रयोग कर रहे हैं। हम भी यही लोगों से अपील करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने मतों का प्रयोग करें। आ, कुछ लोग जो है वो मतों का प्रयोग करके बाहर निकले। पहली बार क्या आपने वोट दिया है?
हाँ।
ये बताइए, जो युवा भी हैं, किन किन मुद्दों पर इस बार आपने वोट दिया, क्या लगता है पूर्णिया में कमी है?
कमी तो सब हो जाएगा।
क्या शिक्षा रोजगार मानते हैं कि एक बड़ा मुद्दा हो सकता है?
हाँ।
शिक्षा है कि आप युवा भी हैं, कहाँ किस चीज़ की पढ़ाई करते हैं अभी आप?
पार्ट वन।
अच्छा, पार्ट वन में पढ़ाई करें तो ये बताइए कि लगता है कि यहाँ पर शिक्षा जो है कहीं ना कहीं कमी है, बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ खुलने चाहिए, कॉलेजेस खुलने चाहिए, तो कहीं ना कहीं पूर्णिया का विकास होगा?
हाँ, हो जाएगा।
अच्छा, तो जिनको भी वोट देने पहुंचे हैं, मानते हैं क्या कि वो आपके बातों पर खड़े उतरेंगे?
करना तो चाहिए।
देखिए, तो जो युवा हैं, जो पहली बार वोटर्स हैं, वो भी यहाँ पर पहुंच रहे हैं। और हमने पहले भी कहा कि युवा जो है कहीं ना कहीं बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और इस बार युवा जो है वो कहीं ना कहीं इस बार देश को बदलने की कोशिश जो है वो युवा ही करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज़ नेशन, पूर्णिया।